Hi friends, welcome again on CA Nitin Gupta classes. तो सब बच्चे पूछते हैं सर CEO, CFO, Investment Banker, एक बहुत अच्छा Entrepreneur बनने के लिए क्या करना पड़ेगा? भैया सोचना समझना आना चाहिए, थिंकिंग एबिलिटी बहुत साउंड होनी चाहिए, बहुत फास्ट एकदम आप सो। एक होता है रट के और एक होता है समझ के। अभी जब आप ये वीडियो देखोगे तो इसमें मैंने रेशो का एक क्वेश्चन सॉल्व किया, उसका एक लॉजिक समझाया, फंडा समझाया, उसको जरा स्टडी करो, उसको जरा ध्यान दो, तो वो चीज दो बच्चों के सॉल्व हो सकते हैं। एक उसने फिगर्स एज्यूम करके प्लस माइनस करके देख रहा है कि रेशो बढ़ गई या घट गई, एक तो वो है, और एक जैसे मैंने लॉजिक सिखाया उस लॉजिक के हिसाब से सोच समझ के कर रहा है वो है। दोनों के 100 में से 100 आ जाएंगे। लेकिन जिसने समझ के किया है वो CEO, CFO, Investment Banker या एक बहुत बड़ा Entrepreneur बनेगा, और जिसने रट के किया है वो क्लरिकल जॉब में रह जाएगा। डीमोटिवेशन, ऊपर से उसके लिए आगे चल के CA, CS, cma, MBA ये सब मुश्किल हो जाएगी, बहुत दिक्कत होगी। नंबर दोनों के 100 हैं, लेकिन तरीका, यही मैं कहता हूं, काम करने का तरीका डिटरमाइन करेगा कि आपका सक्सेस क्या होगा। तो तरीका सही करो। सबसे पहले जब हमने रेशोज के फॉर्मूले किए तो मैंने हर एक चीज की पोस्टमार्टम की। अब आप फॉर्मूलों से खेलते हो, लर्न नहीं करते, आप बना लोगे उनको, और वो भी बहुत जल्दी, और आप मैनिपुलेट करते हो, एनालाइजिंग करते हो। दूसरी चीज, आपने वो तो करा, अब क्वेश्चन को सॉल्व करने का भी एक लॉजिक है। लॉजिकली कर रहे हो कि बस फिगर्स को एज्यूम करके प्लस माइनस करके आंसर देख के और उसका आंसर लिख रहे हो। यूजलेस, यूजलेस, 100 में से 100 होंगे लेकिन वो यूजलेस हैं। इसीलिए इंटरव्यू लिए जाते हैं और ये चेक किया जाता है कि आप समझ के आए हो या रट के आए हो। आहा, चलो फटाफट से वीडियो देखो और फिर ये बता देना क्या डिफरेंस फील किया। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, till then bye bye. Hi friends, welcome again on CA Nitin Gupta classes. तो होप सो आपने मस्त प्रैक्टिस की है। अब फटाफट से स्टार्ट कर देते हैं, आगे फर्दर प्रोसीड करते हैं। आहा आहा आहा, चलो जी फटाफट से देखते हैं क्या है जलवा। तो current ratio of a company is 2:1। अच्छा जी, बहुत खुशी की बात है, 2:1 है तो आगे state with reasons which of the following would improve, reduce और no change in the ratio. बहुत सिंपल सी चीज है और बहुत अच्छी चीज है। अब आपके दिमाग की थोड़ी सी एक्सरसाइज होगी, डोले निकलेंगे आपके दिमाग के। तो current ratio is 2:1, ठीक है। तो करंट असेट्स दुगने हैं करंट लायबिलिटीज से। अगर करंट लायबिलिटीज 1 रुपए की है तो करंट असेट्स 2 रुपए के हैं। बहुत खूब, बहुत खूब। अब एक छोटी सी चीज समझो, देखो एक है न्यूमिरेटर और एक है डिनोमिनेटर। अब डिनोमिनेटर ऐसे लिखते हैं, डिनोमिनेटर एंड रेशो कि देखो इनवर्स रिलेशनशिप है, अपॉन में है ना इनवर्स। अगर डिनोमिनेटर बढ़ेगा, करंट लायबिलिटी बढ़ेगी तो रेशो घट जाएगी, अगर डिनोमिनेटर घटेगा तो रेशो बढ़ जाएगी। सिंपल सी बात है। न्यूमरेटर एंड रेशो, तो न्यूमरेटर और रेशो में पॉजिटिव रिलेशनशिप होती है, क्योंकि न्यूमरेटर बढ़ेगा तो रेशो भी बढ़ेगी और न्यूमरेटर घटेगा तो रेशो भी घटेगी। सबसे पहला पॉइंट जो आप ध्यान रखोगे, ठीक है। तो अगर सिर्फ न्यूमरेटर सिर्फ डिनोमिनेटर में चेंज आया तो हो गया, लेकिन अगर दोनों में चेंज आए तो अब इसका लॉजिक समझना है आपको, लॉजिक समझना है, द एनजी का फंडा समझो। अब जरा इस रेशो को ध्यान दो। तो current assets upon current liabilities है two is to one. Let मैं एक फिगर लेता हूं ट्वेंटी थाउजेंड और टेन थाउजेंड, ठीक है, डबल, ओके। तो अगर आप अलग से करते हैं, अगर आप इसमें से वन थाउजेंड, वन थाउजेंड माइनस करते हैं या फाइव फाइव थाउजेंड माइनस करते हैं, फाइव थाउजेंड इसमें से, फाइव थाउजेंड इसमें से, तो रेशो हो गई फिफ्टीन थाउजेंड अपॉन फाइव थाउजेंड, तो ये रेशो हो गई थ्री इज टू वन। अरे टू इज टू वन से थ्री इज टू वन हो गई, रेशो बढ़ गई। लॉजिक समझना, लॉजिक, लॉजिक समझो। देखो टू इज टू वन है, अच्छा अगर समझो ऊपर से टू थाउजेंड माइनस करूं और नीचे से वन थाउजेंड, मतलब टू इज टू वन की रेशो में ही माइनस कर रहा हूं मैं, तो 18 और 9, टू इज टू वन। अच्छा, ऐसा पोस्टमार्टम करेंगे कि आप डायरेक्ट आंसर बताओगे। सबसे पहले मैंने इक्वल अमाउंट माइनस किया, फिर मैंने जिस रेशो में वो है उसी रेशो में माइनस किया। अब ऊपर से तो मैं माइनस कर रहा हूं, लेट 4000, नहीं, ऊपर से मैं कितना माइनस करूं, 9 8, ठीक है, लेट 10,000, और नीचे से मैं माइनस कर रहा हूं 2,000। अब वैसे रेशो टू इज टू वन है, लेकिन मैं जो माइनस कर रहा हूं वो फाइव इज टू वन है, बहुत बड़ा माइनस कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो ये आ रहा है 10,000 अपॉन 8,000। अच्छा जी, तो 1.25 इज टू वन, तो टू इज टू वन से 1.25 इज टू वन रेशो कम हो गई। अब आप लॉजिक समझ जाओ जरा, बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से समझो। देखो रेशो टू इज टू वन है, अगर आप उसी रेशो में माइनस करते हो, टू इज टू वन की रेशो में ही माइनस हो रहा है, तो रेशो पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, नो चेंज। लेकिन अगर उससे बड़ी चीज माइनस हो जाए, फाइव इज टू वन माइनस हो जाए, तो रेशो कम हो जाएगी। वन इज टू वन माइनस किया आपने, जितना नीचे उतना ही ऊपर, तो रेशो बढ़ जाएगी, क्योंकि नीचे वाली फिगर छोटी है, ऊपर वाली ब-, फिगर बड़ी है। आपने नीचे से भी वही फिगर माइनस करी जो ऊपर से माइनस करी। देखो समझो, आपने 10,000 में से 5,000 माइनस करा मतलब 50%, आपने 20,000 में से 5,000 माइनस करा मतलब 25%। तो ऊपर वाले में तो सिर्फ 25% माइनस हुआ, लेकिन नीचे वाले में से 50% माइनस हो गया। नीचे वाली टर्म ज्यादा छोटी हो गई एज कंपेयर टू ऊपर वाली टर्म। तो अगर डिनोमिनेटर ज्यादा छोटा हो गया तो रेशो तो बढ़ जाएगी ना। बहुत ध्यान से बसा लो अपने दिमाग में। बाकी मैं एक तरीका ऐसा भी सिखाऊंगा, बस फिर तो कोई भी बच्चा सॉल्व कर सकता है, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन जिसको ये लॉजिक समझ में आ जाए, आहा आहा आहा। अच्छा अब समझो, तो आपकी रेशो है टू इज टू वन, तो लेट मैंने एक फिगर ली 20,000 और 10,000, लेट जो रेशो है उसी रेशो में ऐड करता हूं, तो 22 अपॉन 11, टू इज टू वन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, अब फाइव इज टू वन ऐड करता हूं, तो समझो जरा एक छोटी सी चीज देखो, नीचे आप 10% ऐड कर रहे हो, 10,000 का 10%, लेकिन ऊपर आप 25% ऐड कर रहे हो, तो न्यूमिरेटर बहुत ज्यादा बढ़ रहा है as compare to denominator. Denominator कम बढ़ा, न्यूमिरेटर ज्यादा बढ़ा, तो न्यूमिरेटर में ज्यादा प्लस हुआ है, तो न्यूमिरेटर ज्यादा बड़ा हो गया, और जब न्यूमिरेटर बड़ा हो जाता है तो रेशो बढ़ जाती है। देखते हैं, बिल्कुल सही बात है, ये टू इज टू वन से ज्यादा आएगी, क्योंकि 11,000 का 2 होता है 22,000, ये उससे भी ज्यादा है। तो 25 डिवाइडेड बाय 11, तो ये आ रही है 2.27 इज टू वन, रेशो बढ़ गई। अच्छा, 20,000, 10,000 प्लस कर रहे हो आप, ऊपर भी 5,000 नीचे भी 5,000, ठीक है, ओके। अब जरा एक चीज नोटिस करो, आपने 10,000 में 5,000 ऐड करा मतलब 50%, 20,000 में 5,000 ऐड करा मतलब 25%, मतलब डिनोमिनेटर में ज्यादा बड़ा चेंज आया एज कंपेयर टू न्यूमरेटर, तो डिनोमिनेटर ज्यादा बढ़ गया। अगर डिनोमिनेटर बढ़ जाएगा, ज्यादा ज्यादा बढ़ जाएगा न्यूमरेटर से, मतलब डिनोमिनेटर में ज्यादा चेंज आया है, डिनोमिनेटर ज्यादा बड़ा हो गया, तो डिनोमिनेटर बड़ा हो जाएगा, रेशो छोटी हो जाएगी। इसको बोलते हैं सोचना समझना। तो 5, तो 1.67 इज टू वन, देखो रेशो छोटी हो गई। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इस रेशो के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है। आहा आहा आहा, तो अब समझो, तो current assets upon current liability है टू इज टू वन। अब अगर आप माइनस कर रहे हो, माइनस न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में same ratio two is to one में माइनस कर रहे हो, न्यूमरेटर में टू थाउजेंड डिनोमिनेटर में वन थाउजेंड, तो नो चेंज, ठीक है। अगर आप वन इज टू वन की रेशो में माइनस कर रहे हो, ऊपर से भी वन नीचे से भी वन माइनस करा, तो ऊपर से कम माइनस करा नीचे से ज्यादा माइनस कर दिया, क्योंकि अगर आपने सेम अमाउंट माइनस करा है, सेम अमाउंट माइनस करा है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में से, तो दो रुपए में से भी उतना ही माइनस करा जितना एक रुपए में से करा, तो एक रुपए में से ज्यादा माइनस हो गया, दो रुपए में से कम माइनस हुआ। समझो बात को, लॉजिक समझो, लॉजिक पे ध्यान दो। आहा, तो क्योंकि डिनोमिनेटर में से ज्यादा माइनस हुआ है तो डिनोमिनेटर तो छोटा हो गया, न्यूमरेटर इतना छोटा नहीं हुआ, न्यूमरेटर में से कम माइनस किया आपने तो डिनोमिनेटर में ज्यादा छोटा हो गया। तो अगर डिनोमिनेटर छोटा हो जाएगा तो रेशो बढ़ जाएगी, तो रेशो विल इंक्रीज। और अगर आप फाइव इज टू वन में माइनस कर दो तो टू इज टू वन है, फाइव इज टू वन में माइनस कर रहे हैं, मतलब डिनोमिनेटर में जो माइनस कर रहे हैं उससे बहुत ज्यादा माइनस कर रहे हैं न्यूमरेटर में। अकॉर्डिंग टू रेशो देखते हैं, तो यहां से एक माइनस कर रहे हैं, यहां से पांच माइनस कर रहे हैं भाई साहब, तो न्यूमरेटर ज्यादा छोटा हो जाएगा, डिनोमिनेटर इतना छोटा नहीं हो रहा। तो अगर न्यूमरेटर छोटा हो जाएगा तो रेशो कम हो जाएगी, ये दैट विल डिक्रीज। वाओ, तो एक तो ये फंडा था, ये लॉजिक था, सोचने समझने का तरीका, तो रेशो पे डिपेंड करती है हर चीज, ध्यान रखना मेरी बात। और अभी हम सिंपल तरीके से करेंगे, इतना कॉन्सेप्चुअली नहीं जाएंगे, तो ये कोई भी कर सकता है। समझो टू इज टू वन की रेशो है ना, तो आप इसको मानो ट्वेंटी थाउजेंड टेन थाउजेंड ऐसे कर लो, या टू लाख और वन लाख ऐसे कर लो, ठीक। Repayment of a current liability, अब आपने करंट लायबिलिटी की रीपेमेंट करी, ठीक है। अब समझो एक छोटी सी चीज, अगर करंट लायबिलिटी की रीपेमेंट करोगे तो कैश और बैंक से ही तो करोगे, ठीक। नाउ अब हमने एज्यूम करा बुक वालों ने भी ट्वेंटी थाउजेंड और टेन थाउजेंड ले रखा है, ठीक है जी। Now repayment of current liability समझो पांच हजार की, तो कैश भी पांच हजार से कम होगा, लायबिलिटी भी पांच हजार से कम होगी। अब एक बच्चा है जो इसको कैलकुलेट करके देखेगा, यार पंद्रह हजार अपॉन पांच हजार, ये तो हो गई थ्री टू वन, तो रेशो बढ़ गई। अरे रेशो बढ़ जाएगी, रेशो विल इंप्रूव, इंक्रीज कर जाएगी। और एक मैंने जो फंडा सिखाया उसके हिसाब से देखो आप जरा, आप कहते हो नीचे से भी 5000 माइनस हो रहे हैं, ऊपर से भी 5000 माइनस हो रहे हैं, लेकिन 10,000 में से 5000, 10,000 में से 5000, तो ऊपर से आपने कम माइनस किया, नीचे से आपने ज्यादा माइनस किया, तो रेशो टू इज टू वन है, ऊपर वाली फिगर डबल है। तो अगर नीचे से और ऊपर से आप सेम अमाउंट माइनस करते हो तो न्यूमरेटर में से आपने छोटा अमाउंट माइनस करा, डिनोमिनेटर में से आपने बड़ा अमाउंट माइनस करा। तो अगर डिनोमिनेटर में से ज्यादा अमाउंट माइनस करा तो डिनोमिनेटर छोटा सा हो जाएगा, न्यूमरेटर के मुकाबले ज्यादा छोटा हो जाएगा, और अगर डिनोमिनेटर छोटा हो जाएगा तो रेशो विल इंप्रूव। देखो क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका यह डिटरमाइन करेगा कि आप इंटेलिजेंट हो या बस क्वेश्चन सॉल्व किया है। क्वेश्चन तो उस बच्चे का भी सही है जो ये माइनस करके देख रहा है, अरे यार 15,000, 5,000, अच्छा थ्री इज टू वन। लेकिन जो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है वो इंटेलिजेंट नहीं है। नंबर इसके भी 100 में से 100 आ जाएँगे, लेकिन वो इंटेलिजेंट नहीं है। और जो मैं आपको सोच के बता रहा हूं, समझ के, उस तरीके से जो सोच समझ के कर रहा है, जो उस चीज को मैनिपुलेट कर रहा है, वो इंटेलिजेंट है। उसका फ्यूचर देख लेना आप क्या होगा। ये मैं कहता हूं कि जिस हिसाब से हम पढ़ना सिखा रहे हैं उस हिसाब से पढ़ो आप। पेपर सॉल्व करने के लिए उसमें गलती ना हो हम ऐसे भी सिखाएँगे, लेकिन हम इंटेलिजेंट कैसे बनते हैं वो भी सिखाएँगे, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। समझो बात को। वाओ, तो बिल्कुल सही बात है, अगर आप सेम अमाउंट माइनस करने वाले हो, न्यूमरेटर में भी डिनोमिनेटर में भी माइनस कर रहे हो, तो डिनोमिनेटर ज्यादा छोटा हो जाएगा न्यूमरेटर से, क्योंकि न्यूमरेटर में आपने कम माइनस करा, डिनोमिनेटर में आपने ज्यादा माइनस कर दिया। क्योंकि 10,000 के लिए 5,000 50% है, लेकिन 20,000 के लिए 5,000 25% है। तो ऊपर से तो सिर्फ 25% माइनस करा, नीचे से 50% माइनस कर दिया, तो डिनोमिनेटर बहुत छोटा हो गया, इसलिए रेशो इंप्रूव करेगी। तो सोच के आंसर दिया है लॉजिकली या बस किसी ट्रिक से सॉल्व कर दिया, बस वो यही डिटरमाइन करेगा आपका future. Purchase of goods for cash, अब purchase of goods for cash, तो समझो 5000 के गुड्स खरीदे फॉर कैश, गुड्स बढ़े कैश कम हो गया, गुड्स भी करंट असेट है, कैश भी करंट असेट है, ना तो करंट असेट में चेंज आया ना करंट लायबिलिटी में चेंज आया, नो चेंज, इसमें कोई चेंज नहीं है, विल नॉट चेंज, ठीक है। Sale of office equipment for 4000, book value 5000। हमें बुक वैल्यू से कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि इसमें फायदा नुकसान तो है नहीं। अगर इसमें इक्विटी होती, इक्विटी शेयर होल्डर्स फंड, तो हमें नुकसान से मतलब होता, फायदे से मतलब होता, क्योंकि वो शेयर होल्डर्स फंड में फायदा ऐड हो जाता है, नुकसान माइनस हो जाता है। यहां पे मतलब नहीं है।
अब ऑफिस इक्विपमेंट तो फिक्स एसेट होता है, तो फिक्स एसेट माइनस हो रहा है, कैश प्लस हो रहा है। इसका मतलब लेट मैंने फिक्स एसेट माइनस हो रहा है, कैश प्लस हो रहा है। अब फिक्स एसेट ना तो न्यूमरेटर ना डिनोमिनेटर, ना करंट एसेट ना करंट लायबिलिटी, लेकिन कैश, तो न्यूमरेटर बढ़ रहा है, डिनोमिनेटर में नो चेंज, लेकिन न्यूमरेटर बढ़ रहा है। अगर न्यूमरेटर बढ़ेगा तो रेशो विल इंक्रीज, ठीक है जी, विल इंप्रूव, तो रेशो विल इंप्रूव मतलब रेशो विल इंक्रीज, ठीक है। तो पढ़ने का तरीका बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। नंबर तो दोनों के ही 100 में से 100 आ सकते हैं, लेकिन जो समझ के पढ़ा है एनजी क्लासेस वो अलग होगा, और जो इस बस प्लस माइनस करके ट्रिक से पढ़ा है उसका फ्यूचर अलग होगा। समझ जाओ आप। Purchase of stock in trade on credit, अब समझो प्लस वाला आ गया, समझो 4000 का आपने गुड्स खरीदे ऑन क्रेडिट, तो गुड्स बढ़े, क्रेडिटर भी बढ़ा, सेम अमाउंट प्लस कर रहे हो आप, तो न्यूमिरेटर में भी उतना ही अमाउंट जितना डिनोमिनेटर में। इसका मतलब डिनोमिनेटर में आपने ज्यादा अमाउंट प्लस किया है, क्योंकि 10,000 के लिए 4000 40% है और 20,000 के लिए 4000 सिर्फ 20% है, तो न्यूमिरेटर तो 20% से बढ़ा, लेकिन डिनोमिनेटर 40% से बढ़ गया, तो डिनोमिनेटर ज्यादा बढ़ गया, डिनोमिनेटर ज्यादा बड़ा हो गया। अगर डिनोमिनेटर ज्यादा बड़ा हो जाएगा रेशो छोटी हो जाएगी, क्योंकि डिनोमिनेटर और रेशो में इनवर्स रिलेशनशिप है। अपॉन में आता है ना डिनोमिनेटर, तो उसको इनवर्स बोलते हैं। तो देखो इसने क्या लिखा, both the total current assets, total current liabilities are in-, increased by same amount, therefore the current ratio will reduce. और लॉजिक मैंने आपको बताया, बाकी तो कोई बच्चा ऐसे सेम अमाउंट प्लस करके भी देख सकता है कि 20 प्लस 4 इज 24 और ये 14, तो टू इज टू वन से कम हो गया, क्योंकि 14 का ट्वाइस होता 28, तो टू इज टू वन से कम हो गया, तो रेशो रिड्यूस कर रही है। लेकिन ये सही तरीका नहीं है पढ़ने का। यही मैं कहता हूं कि आपका पढ़ने का तरीका डिटरमाइन करेगा कि आपका फ्यूचर क्या होगा, और वो होता है टीचर। तो टीचर कहां इंपैक्ट कर रहा है आपको समझ में आ रहा है कि एनजी क्लासेस डिफरेंट क्यों हैं, क्यों हमारी वीडियो क्लासेस ही काफी हैं। ठीक है।
तो sale of goods 11,000, cost 10,000। अच्छा, ये फर्क करेगा, गुड्स फर्क करेंगे। तो sale of goods 11,000, cost 10,000। अब गुड्स माइनस हुए 10,000 के और कैश या डेटर्स प्लस हुआ 11,000 का, क्योंकि सेल करी है, या तो डेटर होगा या कैश होगा, दोनों ही करंट असेट है। तो डिनोमिनेटर में तो कोई चेंज नहीं है, लेकिन न्यूमिनेटर में 1000 प्लस हो रहा है, तो न्यूमिनेटर बढ़ रहा है, डिनोमिनेटर में नो चेंज, न्यूमिनेटर बड़ा हो रहा है। तो अगर न्यूमिनेटर बड़ा हो जाएगा तो रेशो बढ़ जाएगी, तो रेशो विल इंप्रूव, तो ratio will improve. Payment of dividend, अच्छा भाई, अब आपने डिविडेंड पे कर दिया। अब डिविडेंड ऑब्वियस सी बात है आपकी एक लायबिलिटी होती है जो आप करंट लायबिलिटीज में शो करते हो। Payment of dividend will reduce total current assets and total current liabilities. समझो बात को। तो डिविडेंड ऑब्वियस सी बात है 12 महीने के अंदर अंदर पे करते हो आप, तो करंट लायबिलिटी, करंट लायबिलिटी की पेमेंट करिए आपने, लेट अगेन वही 5000, 5000, सेम अमाउंट माई माइनस हो रहा है, तो डिनोमिनेटर में से भी उतना ही अमाउंट जितना न्यूमरेटर में से, लेकिन रेशियो तो टू इज टू वन है। इसका मतलब आपने डिनोमिनेटर में से 50% माइनस करा, लेकिन न्यूमरेटर में से 25%। ओह, तो न्यूमरेटर में से कम अमाउंट माइनस करा, डिनोमिनेटर में से बहुत बड़ा अमाउंट माइनस कर दिया। तो डिनोमिनेटर में से क्योंकि बहुत बड़ा अमाउंट माइनस कर दिया, डिनोमिनेटर बहुत छोटा सा हो गया। अगर डिनोमिनेटर छोटा हो गया, ज्यादा छोटा हो गया न्यूमरेटर से, छोटा हो गया, तो रेशो विल इंप्रूव, तो रेशो विल इंप्रूव। ये है दिमाग की एक्सरसाइज। आहा आहा आहा। तो अब मैंने देखो दोनों तरीके से करके दिखाया आपको। अब 20 माइनस 5 15, 10 माइनस 5 5, तो बच्चा कहेगा थ्री इज टू वन, अरे रेशो विल इंप्रूव। लेकिन क्या इस तरीके से सॉल्व करने से आपने कुछ सोचना समझना सीखा? नहीं, ये सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करना हो गया, यूजलेस, एकदम यूजलेस, इसका कोई यूज नहीं है। लेकिन जिस हिसाब से मैंने आपको ट्रिक सिखाई, ये वाली, पहले ये और फिर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों में चेंज आता है, तो तीन तीन एस्पेक्ट्स, माइनस के प्लस के, जो बच्चा इस ट्रिक के हिसाब से क्वेश्चन सॉल्व करेगा वो बनेगा अगला एनजी। आहा, तो पढ़ने का तरीका चेंज करो मेरी जान, तब आएगा मजा, वरना तो है सजा। आहा आहा आहा। अब सबसे पहले आप इस क्वेश्चन पे मास्टरी कर लो, क्योंकि इस क्वेश्चन पे मास्टरी हो गई, सोचना समझना आ गया। जो मैंने ट्रिक बताई थी वो ट्रिक देखो आप, सोचने का तरीका इस तरीके से तो सभी कर सकते हैं, उसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं।
चलो जी, तो हम हर तरीके से क्वेश्चन कराएँगे, एक इस तरीके से भी और एक सोचने समझने के तरीके से भी, जो मैं कराना चाहता हूँ। आप कौन सा तरीका अप्लाई करते हो, किस हिसाब से सोचते समझते हो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपका फ्यूचर डिटरमाइन करेगा। आहा आहा आहा, चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल then bye bye.